गाइस कैसे हैं आप लोग? आ, ये रिलेटेड वीडियो मैं Open Interest प्लस जो बना रहा हूँ वो कम्प्लीटली ये महीने की एक्सपायरी का है, जिसमें आपको रिस्क लेवल कम रहेगा, प्लस इसमें कॉम्बिनेशन रहेगा, मतलब इसमें अगस्त भी रहेगा और साथ ही साथ आपको जुलाई, जैसे अपन ने आईटीसी में लास्ट टाइम किया था। अल्टीमेटली क्या होता है गाइस, आपको ये समझना इंपॉर्टेंट है कि इसमें होता क्या है, ठीक है। मैंने आपको पहले तो मैंने जो लास्ट वीडियो में अपलोड करवाया था जो Open Interest वर्क कैसे करता है, वो उसमें आप गो थ्रू करिए तो आपको Open Interest समझ में आएगा कि एग्जैक्टली होता क्या है, ठीक है। उसके बाद आप ये वीडियो वॉच करना जिसमें आपको एक अंदाज़ा हो जाएगा कि ये वर्क कैसे करता है, ठीक है। तो ये जैसे मैं देख रहा था कि मैंने रिलायंस स्टॉक लिया था, क्योंकि अगर आप देखोगे तो रिलायंस करीबन बाईस सौ से बाईस सौ पचास के करीब जाने के बाद वो स्टॉक काफ़ी वॉलेटाइल हो गया और गिर गया, ठीक है। तो अगर आप अल्टीमेटली अभी देखोगे उसका आज का प्राइस था करीबन टू ज़ीरो एट ज़ीरो के करीब, तो ऑलमोस्ट ये काफ़ी काफ़ी गिर गया, मतलब दस परसेंट के करीब फॉल आया है रिलायंस में, ऑलमोस्ट इन इन बिटवीन आया है। तो अल्टीमेटली मेरा मकसद ये है कि कॉन्ट्रा पैसा लो जो गिर चुका है और जाने का हो सकता है प्रोबेबिलिटी, ऊपर जाने का प्रोबेबिलिटी, मुझे ऐसा लगता है कि रिलायंस में पॉसिबिलिटी है वो, क्योंकि निफ्टी का अगर हैवी वेटेज अगर आप देखोगे H D F C bank और रिलायंस ही ट्वेंटी परसेंट वेटेज देता है, ठीक है। अल्टीमेटली अगर वो इफेक्ट करेगा तो निफ्टी भी गिरेगा। तो मैं यूजुअली गाइस क्या करता हूँ कि मैं Open Interest भी वॉच करता हूँ, अल्टीमेटली मैं रिलेटेड वीडियो जो बनाता हूँ Open Interest रिलेटेड मैं स्टॉक स्टॉक में अपडेट करवाता हूँ, ठीक है। तो अगर आप लास्ट मैंने एक दो दिन पहले मैंने काफ़ी मेरे जो क्लोज क्लाइंट्स है मैंने उनको बोला था कि जो सिक्सटीन थाउजेंड में अगर आप देखोगे तो मंथली और वीकली में काफ़ी ह्यूज राइटिंग हो रही है, कॉल राइटिंग हो रही है। तो उसका मतलब क्या होता है कि जो एफ आई आई ने काफ़ी पैसा निकालना है और थोड़ा सा डी आई का इन्वेस्टमेंट आया था, पर एफ आई आई का फ्लो जो था वो ओवर वैल्यूड होने के कारण लोगों ने निकाल दिया पैसा, ठीक है। पर अल्टीमेटली अगर आप देखोगे ना तो ये फ्राइडे तक थोड़ा सा मुझे ऐसा लगता है कि मार्केट प्रेशर में रहेगा। उसके बाद यूएस का जो सेल्स डेटा है, है ऑटो ऑटो के नंबर्स आने वाले हैं, तो उसके बाद हम लोग प्रोबेबिलिटी एक्सेप्ट कर एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मार्केट किस तरह से मूव करेगा, ठीक है। तो अभी अगर आप करेंटली देखोगे तो मैंने रिलायंस की पोजीशन ये करेंगे, यहाँ पे आपको समझ में आएगा गाइस कि यहाँ पे देखिए ये ना करीबन बाईस सौ में ज़बरदस्त कॉल राइटिंग रिलायंस में हो रही है, ठीक है, जुलाई मंथ की, और तेईस सौ में कॉल राइटिंग है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो राइटर्स होते हैं ना वो सोचते हैं कि वो तेईस सौ के ऊपर नहीं जाएगा रिलायंस ये महीने में, ओके, और चौबीस सौ और बाईस सौ के अंदर ही बंद हो जाएगा। पर प्रोबेबिलिटी क्या होती है, जब अगर कुछ अच्छा न्यूज़ आ जाता है तो ये ये जो पोजीशन होती है ना, पैनिक में लोग यहाँ से लिक्विडेट करके एग्जिट भी कर सकते हैं। तो मार्केट में कुछ भी हो सकता है, ऐसा आप इसके रिलेटेड ये नहीं कर सकते हो, पर इसमें आपको एक अंदाज़ा मिल जाता है कि जो राइटिंग हो रही है ना वो ज़बरदस्त रिलायंस में प्रेशर दे रहा है, ठीक है। तो अल्टीमेटली यहाँ पे मैंने एक अंदाज़ा पकड़ा है, यहाँ पे देखिए यहाँ पे अगर आप देखोगे तो 2000 का एक सपोर्ट बेस है, ओके। तो कहीं ना कहीं रिलायंस ये दोनों के अंदर घूम रहा है, मतलब 2000 से लेके 2200 के अंदर घूम रहा है, ठीक है। तो इससे रिलेटेड मैंने एक वीडियो बना आ, मतलब एक स्ट्रेटजी मैं बना रहा हूँ, मतलब इस इसके रिलेटेड जो जिससे आप जुलाई में और अगस्त को कॉम्बिनेशन करके हेज करके ट्रेड कर सकते हैं। इसमें आपको एग्रेसिव जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आपको आपको अगर एक एग्जांपल ले लो कि रिलायंस गिर जाता है, ओके, तो आपको जुलाई का जो प्रीमियम है वो पूरा का पूरा पॉकेट में आ जाएगा, ओके, ये आप ध्यान रखना। इससे क्या होगा कि आपको जो प्रोटेक्शन है वो करीबन सपोज साठ रुपया होती है जुलाई की प्रीमियम, वो पूरा का पूरा आपके पॉकेट में आ जाएगा। दूसरी जो आपको आपने जो पे किया है अगस्त का, वो आपको अगस्त में हेज करना पड़ेगा कहीं ना कहीं आपको बचाने के लिए, ठीक है। अगर ये ऊपर चला जाता है तो ऑब्वियसली इसमें आपको प्रॉफिट देगा, पर अगर नीचे चला जाता है तो कहीं ना कहीं आपको रिस्क लेवल भी कम है। पर अगर मैनेज अगर आप सही तरीके से करेंगे तो प्रॉफिट बनने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है ये स्ट्रैटेजी में, ठीक है। तो ये मैंने ये स्ट्रैटेजी बनाई है गाइस जुलाई में। आप इसका देखिए अगस्त का 2100 का कॉल ऑप्शन सौ रुपये में चल रहा है, ठीक है। 2120 का मैंने डिफरेंस रखा है, ज़्यादा नीचे नहीं आया है, ठीक है। इसमें रिस्क और प्रोबेबिलिटी जो दिख रही है ना वो काफ़ी मतलब ठीक ठाक है, मतलब इतना भी ये नहीं है, पर आप ब्रेक इवन देखिए करीबन दो हज़ार चौंतीस से लेके करीबन 2262 तक आ रहा है, ठीक है। तो इसमें एक्सपेक्टेड मार्जिन भी 18,000 का है और प्रोबेबिलिटी ये ऐसा ग्राफ आ रहा है, ओके। तो अल्टीमेटली क्या होता है गाइस, जैसे जैसे टीटा डीके होता है ना, आपकी अगस्त की प्रीमियम जल्दी डिक्लाइन नहीं होती है, ये आप ध्यान रखना, ओके। वो जो भी जुलाई का है तो जुलाई का ब्रेक इवन आप समझ लीजिए क्या होता है, 2120 प्लस 56 को आप ऐड करिए, ये आपकी ब्रेक इवन है। तो आपकी ये ब्रेक इवन कहाँ पे आ रही है, 2176 के ऊपर, ठीक है। आप कहीं ना कहीं यहाँ पे भी आपने इन्वेस्टमेंट किया है 2100 के कॉल ऑप्शन में, तो जैसे जैसे रिलायंस ऊपर जाएगा आपको ये प्रॉफिट देगा, ओके। यहाँ पे देखिए रिस्क लेवल कम है, अगर ये रेंज में बंद हो जाता है, जो, जो मैंने डिफरेंस रखी है करीबन सात परसेंट की, ठीक है, सात से आठ परसेंट की मैंने रखी है। और रिलायंस जैसे मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा प्रेशर में है और अल्टीमेटली ज़्यादा भी नीचे नहीं जाएगा। आ, जो ब्रोकर्स लोग बोल रहे हैं कि हाँ वो करीबन नीचे जाने की प्रोबेबिलिटी है, उसका ग्रॉस रिफाइनिंग मार्जिन जो भी है वो गिर रहा है, जो भी है, पर अल्टीमेटली क्या है आपको ट्रेडिंग रिलेटेड काम करना है। अभी इसमें आप समझिए कि अगर आप 2120 का कॉल ऑप्शन शॉर्ट करते हैं जुलाई का और 2100 का कॉल ऑप्शन आप बाई करते हैं तो इसमें डिफरेंस क्या है, ये स्ट्रेटेजी में फ़र्क क्या है मैं आपको बताता हूँ। अगर एक एग्जांपल ले लो, ये अगर 2120 के नीचे गिर जाता है तो पूरा का पूरा 56 रुपीज़ आपके पॉकेट में आ जाएगा, ठीक है।
और ये जो ऊपर का जो प्रीमियम है ना, इसकी भी टाइम वैल्यू के हिसाब से ये आपको सत्तर या अस्सी रुपया या एटी फाइव तक चलता रहेगा अगर ये ही रेंज बॉन्ड में घूमेगा तो, क्योंकि प्रीमियम जो अगस्त की रहेगी वो जल्दी डिक्लाइन नहीं होती है, ये आप समझ लो, ठीक है। तो क्या होता है कि ये अगर तो आप अगर अगर माइनस भी करोगे तो you will you will gain almost around thirty to forty rupees July के इसमें आप प्रॉफिट लेके निकल सकते हैं। अगर आपको लगता है, ठीक है, प्रीमियम सपोज 85 आ जाती है ऊपर का और आपको नीचे का पूरा कंप्लीट प्रॉफिट हो गया है, ठीक है, और तो आप क्या कर सकते हो कि 2100 का कॉल ऑप्शन सौ रुपये का, तो 2200 की इसकी ब्रेक इवन आएगी, तो आप उसका 2200 का कॉल ऑप्शन या इक्कीस सौ साठ का कॉल ऑप्शन जब, जब वो अगर ये वर्क नहीं करता है और रिलायंस गिर जाता है तब आपको इसको आप हेज कर सकते हैं। जो ब्रेक इवन आपकी लॉस होगी ना वो उसको माइनस कर देगी। तो अल्टीमेटली क्या है कि अगर चालीस रुपये आपका जाने वाला है तो ये स्ट्रैटेजी आपको क्या करेगा, इक्कीस सौ का कॉल ऑप्शन आप जब बाई करते हैं उसको साइमल्टेनियसली आपको अगस्त में प्रोटेक्ट करना पड़ेगा। मतलब इक्कीस सौ साठ में या जो भी है, अगर आप साठ में प्रोटेक्ट करेंगे तो आपकी वो जो चालीस रुपये की प्रीमियम है वो आपको ब्रेक इवन से बचा लेगी। तो ये आप समझिए गाइस कि हंड्रेड माइनस फिफ्टी सिक्स अगर आप करते हैं तो फिफ्टी फोर रुपीज़ का आपका रिस्क है, ठीक है, फिफ्टी फोर रुपीज़ का रिस्क है। अगर ये ड्रास्टिक नीचे आ जाता है तभी ये आपको लॉस देगा, ठीक है। अगर ये मूवमेंट या फ्लैट में रहेगा, अगर सपोज़ ये रेंज बॉन्ड में रहता है जैसे 2034 और 2262, तो उसके बीच में तो आप प्रॉफिट में ही निकलेंगे, ओके। अगर उसके नीचे जाता है तो आपको मैंने ये स्ट्रेटेजी दे दी है, 2100 के कॉल ऑप्शन को आप इक्कीस इक्कीस सौ साठ के साथ हेज कर सकते हैं। कहीं ना कहीं आपको लॉस होने की प्रोबेबिलिटी काफ़ी कम है, आपको एग्रेसिव इसमें जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आपको एक इम्प्लीमेंट जब आप करते हैं तो आप ये ध्यान रखना कि आप साइमल्टेनियसली उसको सही तरीके से प्रोटेक्ट करें और एग्रेसिव मत जाना कोई भी चीज़ में। और गाइज़ ये video's जो मैं बनाता हूँ ना, ये उन्हीं के लिए है जो फ्यूचर एंड स्टॉक में सही तरीके से ट्रेड करते हैं, जो उनको हेज करना चाहते हैं या एग्रेसिव जो ट्रेडिंग करते हैं, तो उनको हम लोग इम्प्लीमेंट करने बताते हैं कि किस तरह से करना है ट्रेडिंग, ओके। एग्रेसिव वे में आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप स्मार्टली प्ले करोगे और इम्प्लीमेंट करोगे और आप क्लोज उसमें वॉच रखोगे जब भी इसमें आप तो, तो आपको प्रोबेबिलिटी भी अच्छा देगी प्रॉफिट की। Thank you so much guys.